Hello friends, welcome to genius GK stars. Friends, आज के इस वीडियो में हम uno united nation organization से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता तो आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ uno की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन बी, 24 अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र संघ यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका उद्देश्य यह है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाने के लिए सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास और सामाजिक प्रगति और मानव अधिकार और विश्व शांति के लिए कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ uno का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क यह अमेरिका राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ uno के सदस्य देश कितने हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी, एक सौ तिरानवे देश। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ uno का एक सौ तिरानवा देश बना है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, सूडान। सूडान देश यह संयुक्त राष्ट्र संघ का 2011 में सदस्य देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ uno में कब शामिल हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, 1945 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ uno के कितने अंग हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी, छः अंग। संयुक्त राष्ट्र संघ uno के छह अंग हैं। पहला है महासभा यानी जनरल असेंबली और दूसरा सुरक्षा परिषद यानी सिक्योरिटी काउंसिल और तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और चौथा है आर्थिक व सामाजिक परिषद यानी इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल और पांचवा है पांचवा सचिवालय यानी सेक्रेटरिएट और छठा है न्यासी परिषद यानी ट्रस्टीशिप। न्यासी परिषद यानी ट्रस्टीशिप इसको पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, पाँच। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य देश हैं पाँच। पहला है संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा है यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन और तीसरा है रूस और चौथा है चीन और पांचवा है फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? उपयुक्त सभी, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा और दूसरा है आर्थिक विकास और तीसरा सामाजिक प्रगति और पांचवा है मानव अधिकार और छठा है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ मुख्य अधिकारी कौन होता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए महासचिव। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अधिकारी होता है महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राइट आंसर है ऑप्शन डी सुरक्षा परिषद के सिफारिश पर संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन यानी सेक्रेटरी जनरल कौन है? राइट आंसर है option A Antonio Guterres. Next question, संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर है ऑप्शन ए विजय लक्ष्मी पंडित, ये भारत से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ का कार्यालय की कार्यकारी भाषा कौन सी है? राइट आंसर है ऑप्शन ए अंग्रेजी और फ्रेंच। संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यालय की कार्यकारी भाषा है अंग्रेजी और फ्रेंच। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ में छह स्वीकृति भाषा कौन कौन सी हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी अंग्रेजी, फ्रेंच और चीनी, अरबी, रूसी और स्पेनिश। यह संयुक्त राष्ट्र संघ की छह स्वीकृति भाषा हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यकारी भाषा दो हैं, अंग्रेजी और फ्रेंच, जिनको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ uno में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? राइट आंसर है option C Atal Bihari Vajpayee. Next question, संयुक्त राष्ट्र संघ uno में हिंदी में भाषण अटल बिहारी वाजपेयी ने कब दिया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए चार अक्टूबर 1977 को। Next question, parliament of the world किसे कहा जाता है?
राइट आंसर है ऑप्शन ए, जनरल असेंबली को। पार्लियामेंट ऑफ the world कहा जाता है जनरल असेंबली को यानी महासभा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ uno को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन सी 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2001 में संयुक्त राष्ट्र संघ को जब नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उस समय महासचिव कौन थे? राइट आंसर है option A Kofi Annan. Next question, sanyukt rashtra sangh के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटेरस कौन से नंबर के महासचिव हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी नवे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरक्षा परिषद में वीटो यानी निषेधाधिकार का अधिकार किसके पास होता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी स्थायी सदस्य देश के पास। वीटो का अधिकार यानी परमानेंट मेंबर के पास होता है। यह अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, रूस, फ्रांस के पास है और इनमें से कोई भी देश डिसीजन ले तो कोई अकेला देश रोक सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल किस देश ने किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक वीटो पावर का इस्तेमाल किस देश ने किया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी रूस देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम बैठक कब हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए 10 जनवरी 1946 को। संयुक्त राष्ट्र संघ इसकी पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ इसकी पहली बैठक हुई थी ब्रिटेन की राजधानी लंदन में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से दो संयुक्त राष्ट्र संघ uno के सदस्य नहीं हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए वेटिकन सिटी और ताइवान देश। ये संयुक्त राष्ट्र संघ uno के सदस्य देश नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटल बिहारी वाजपेयी ने संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अधिवेशन में 1977 में भाषण दिया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए बत्तीसवें अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी?
राइट आंसर है ऑप्शन बी, तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है हेग में। हेग यह नीदरलैंड में है और नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, पंद्रह। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महासचिव का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, पाँच वर्ष का। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ uno की लाइब्रेरी का क्या नाम है? राइट आंसर है option B, Hammarskjold library. Next question, संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग सचिवालय का अध्यक्ष कौन होता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, संयुक्त राष्ट्र महासचिव संयुक्त राष्ट्र का सचिवालय का अध्यक्ष होता है संयुक्त राष्ट्र के महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ uno की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, विश्व शांति एवं सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को दुनिया का पुलिसमैन कहते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी, सुरक्षा परिषद को। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव का क्या नाम है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के सचिवालय चार्टर में कितने अध्याय और अनुच्छेद हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी, संयुक्त राष्ट्र संघ में उन्नीस अध्याय और एक सौ ग्यारह अनुच्छेद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन बी, तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए चौबीस अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पहले भारतीय न्यायाधीश कौन थे? राइट आंसर है ऑप्शन ए नगेंद्र सिंह। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पहले भारतीय न्यायाधीश थे नगेंद्र सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यालय को क्या कहते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी सुरक्षा परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1945 में 50 देशों के प्रतिनिधियों ने कहाँ संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के लिए ड्राफ्ट तैयार किया था? राइट आंसर है ऑप्शन डी सैन फ्रांसिस्को में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिवर्ष कब महासभा का सम्मेलन होता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी सितंबर मंथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र का नाम किसने दिया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने। संयुक्त राष्ट्र का नाम दिया था अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र में अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन सी दस। संयुक्त राष्ट्र में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या है दस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरक्षा परिषद को संयुक्त राष्ट्र की कुंजी किसने कहा था? राइट आंसर है ऑप्शन ए पामर और पार्किंस ने। सुरक्षा परिषद को संयुक्त राष्ट्र की कुंजी कहा था पामर और पार्किंस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के किस धारा में वीटो पावर के बारे में बताया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए धारा सत्ताईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र का मूल प्रति कहाँ सुरक्षित रखी गई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका के राष्ट्रीय पुरालेखागार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महासभा को संसार की नगर सभा किसने कहा था? राइट आंसर है ऑप्शन ए शोमा ने। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.